इसको यहां रखते हैं तर इसके बाद ना continue यहां पर जगह नहीं है नीचे दिखाने के लिए पहले समझ लेते हैं फिर transfer कर देंगे कि करके entry कोई बड़ी बात नहीं है चलिए सवाल देखते हैं हमें equity share capital दे रखा है एक हमें 31 March का balance sheet given है इसके अंदर हमें share भी है इसके अंदर preference भी है इसके अंदर equity भी है इसके अंदर reserve and surplus भी है long term borrowing है current assets यानी total मिलाके नहीं वाली balance sheet बना के दिखा रखा है कुछ assets है और कुछ यहां पर और भी अब यहां पर देखें कुछ assets ऐसे है that is preliminary expense that is discount on issue of shares तो यह assets कौन से share है यह assets हमारे वो बाले हैं जो की value less है क्या इसमें से सारे assets में से क्या यह realization account पर जाने के लिए तैयार है तर नहीं यह realization में नहीं जाएगा अब adjustment में कहता है preference share dividend area three year तीन साल से preference share का area देखते है payment करना पड़ेगा या फिर नहीं करना पड़ेगा ठीक है आगे देखें तो क्या कहता है a new company firm called as strong limited पहले यह week limited था एक नया company बना दिया strong limited जिसका authorized capital रहेगा हमारा यह और equity share 10 रुपे का एक रहेगा तो इस entry का कोई लेना देना नहीं है बस यह यह आपको बताना चाहते है कि नई company बन चुकी है और जिसका authorized capital 32,50,000 रुपे का 10 रुपे का एक होगा तो authorized capital का कभी भी हमारा किसी entry को पर impact होता ही नहीं है ठीक है आगे कहता है हम भाई एक 5 रुपे वाला पेड़ वाला equity देतेंगे new company के अंदर allotted equity share of the old company कहता है नई company जो बनेगी ना हमारी जो हमारी नई company बनेगी इस company के अंदर आपको एक equity share मिल जाएगा जितने आपकी पुरानी company में तो भाई सब पुरानी company में डेड़ लाग था आ आपके पास equity share capital थे पहले एक लाग और मैंने बोला पांच वाला आपको मिल जाएगा एक तो आप बताईए आपको कितने मिल जाएंगे पंदरा साड़े साथ लाग है ना साड़े साथ लाग रुपे वेंल्यू का समान मिल जाएगा आगे कहता है दो equity share पांच वाले दे दे को हर एक preference share holder जितने भी इच preference share holder है दो दे दे देंगे तो preference share capital कितने हैं बैसा पचास हजार तो पचास हजार वालों को हम कितने दे देंगे दो दे देंगे और एक share कितने का होगा पांच रुपे that is आपका कितने हो गया पांच लाख रुपे हो गया कहता है area of preference share dividend cancel कोई फरक नहीं पड़ता पहले भी हमने liability नहीं मागना था आप बोल रहे हो cancel कर दो तो इसकी कोई entry है ही नहीं कहता है debenture holder receive 30,000 equity share new company fully paid यानि debenture holder को यह 30,000 हम shares देंगे कहने का मतलब भाई साप सामने वाली company को यह दो ही चीज मिलने वाली है that is यह क्या निकल के आगया हमारा purchase consideration और यह निकल के आगया 12,500,000 तो पहला काम यहां भी हमने पहला काम कर लिया जो कि हर बार करते हैं that is the purchase consideration debenture holder को company देगा new company में इसका मतलब debenture holder भी taken over किया जा रहा है credited to be taken over by the new company इसका मतलब सर creditor भी taken over किया जा रहा है the remaining unissued share paid up by director जो बाकी का बच्चा था वो director बोलता है हम पैसे दे दे देंगे तो देख लेंगा बाकी का कोई मतलब नहीं है वो तो buyer company देखेगा आगे कहता है the new company take over the old company all assets सारी company ले ले लेगा assets except patent को बोल रहा है मैं नहीं लुगा भाईया इस patent को ले जाओ आप मेरे बसकी नहीं है इसको subject to और कुछ assets ऐसे भी है writing down the plant and machinery को बोल रहा है कि भाईया इतने से कम कर दो इतने में लुगा और stock को बोल रहा है इतने से कम कर दो लेकिन लेने को तो तयार है ना लेने को तो तयार है तो मुद्दे की बात है भाई साब लेने को तयार है तो जो चीज़े लेने को तयार है उसको हमें बेचना ही नहीं है उसको तो PC के अंदर consider हो जाएगा लेने को तयार क्या नहीं है सर्फ पेटेंट तो पेटेंट को हम जैसे भी बेचना होगा देखेंगे आगे कहता है पेटेंट वर रिलाइज 10,000 इसलिए उसने बोला पेटेंट को हमने बेच दिया है कितने का बेच दिया सहाब 10,000 रुपए का बेच दिया है कहता है के पास जर्नल एंट्री इन दा बोकस ऑफ इसलिए और एकस्पेंस हमारा कम्स कितने का आया कहता ही कि अब यहां सवाल में कह नहीं रहा कि किसने पेमिंट किया है अब आपको एक अजम्शन लेना पड़ेगा कि किसने पेमिंट किया हो सकता है में भी बायर ने किया हो सकता है सैलर अगर सैलर कमान रहे हो पेमिंट किया है तो इसको दिखाएंगे तो हम सैलर अजम्शन लेके कर लाजेका और पेमिंट कर देंगे समझ में आ रहा रहा है आपको बात तो एक फटा-फट से आप भी तयारी करों मैं भी तयारी करता हूं एक realization account बना लेते हैं हम见 और एक बना लेते हैं कि हम equity share holder और एक preference share का भी बना ही लेते हैं ठीक है ॥ा? चलिए एक preference share का भी बना लेते हैं तो एक account सिर्फ हम books of buyer की बात कर रहें books of seller की बात कर रहें तो भाई सहाब यह बनने जा रहा है हमारा Realization Account Realization Account का मतलब हम कमपणी को बंद करने जा रहे हैं बंद करने जा रहे हैं तो क्या करोगे सर बेसिक सी बात उसको सारे असेट्स उठा के फैक दो बहार लाइबलिटी को निकाल दो कमपणी वैसे बंद हो जाएगी मतलब बैलेंच शीट में से assets निकाल लो, liability निकाल लो एक बनाएंगे हम share capital account और एक एक इक बना लेते हैं लगे हम पर्टिकुलर वगरा लिखी लिए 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 बना लिया आप सभी ने सर स्क्रीन नहीं समझ आ रहा है सर स्क्रीन क्लियर नहीं आ रहा है बढ़े सक्रीन पर ना दब रहे हैं और सब कुछ एकदम साफ साफ कर देते हैं कजिए के अगली क्लास से अब पास्ट या के कुसंट में लगें हम जो से झाल झाल यह आस्मानी आस्मानी पतानी क्यों हो गया है नहीं आप दुबारा के चक्कर में तो नौबत जाएंगे आप देख रहे हैं अब क्लियर है बताईए एक पर बुक दिखाना गच्वाओ तो अप्त्र कर दूबत जाइए लग्पार्ण पताईए आप पत्र कर दो क्यों हो पत्र कर दो को अधूनध दूबत दूबत दूब अधॉश्ण लगे अधकर प्रशबत यदाएंगे प्रॉश्ण कि कि अधिकर रहा है कि अधिकर दिवाग घरन हो जा रहा है कि अधिक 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 बहुत आसान चेप्टर है जल्दी खतम हो जाए जल्दी खतम हो जाए तो दिमाग का सब कुछ गर्म हो जाएगा आप बस ये कहो ये आसान एजस्मेंट कितने 7 8 अर्गस्मेंट आ रहे हैं ठीक है ज्यादा नहीं सिंपल है आभी देखो आप करके देखोगे फिर चलो एक पर दिमाग गरम हो रहा तो थोड़ ठंडा करते हैं क्या क्या रूल है सबसे पहले रूल लिखते हैं चलो क्या क्या करेंगे सर सबसे पहले ओल ऐसेट ट्रांसफर करो सर ज्यादा बाते नहीं करना सारे ऐसेट ट्रांसफर करो PLANT procurement श्रकुर यही काम कर लेते हैं पहले सारेसेट ट्रांसफर करते हैं तो आ जाई सर्य वाई यहां चुन ले तो इसट्स यहां से सर ऊपर दोठने जुरत नहीं है प्लांट एक्प्लांट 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 साथ लाग और फरनीचर दो लाग और सर एक चीज में बताना भूलिया यह सारे के सारे एसेट्स ग्रॉस वेल्यू पर लिये जाते हैं मालो इन केस डेटर दे रखा है डेटर के नीचे आपको प्रोविजन फोर डाउटफुल डेट्स करके दे रखा है तो आपको ग्रॉस वे गुडविल चार लकु को और पेटेंट और सर और सेखते हैं सर करेंट्स में क्या इन्वेंटरी लो गई आप बिलगुल लेंगे सारे सरीज़ीगा भाई साब इन्वेंटरी क्या इन्वेंटरी चार नबे और क्या था ट्रेड रिसीविबल दो लाग पच्पन अजार चलिए सर और कोई एसेट्स लेने लाइक है क्या कैस लोगे कहीं सवाल में बोला है बायर कमपनी बोल रहे हैं ना हम तो कैस नहीं लेंगे कुछ बोला नहीं तो मान लो लेगा वो और वैसे भी बहुत रेर केस है के बायर बोल दे मैं तेरा कैस नहीं लूँआ कैस तो हर कोई लेने को तयार रहता है तो कैस बैंक हमारा पाँच हजार है तो चलो जी बायर कमपनी ले रहा है तो हम यहां लिखेंगे कैस और बैंक जो बचचे सेल्फ पढ़ते हैं उनका दिमाग खराब ह जाता है बहिए अभी तक बारभी में पढ़ाथा advocate वैंक और कैस को छोड़ दो है रिलियाजेशन अकाउट और यहां बैंक कैस क्यों लिए जाता रहा है यहांपे बैंक और कैस क्यों लिए जा रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ना ब्रहम होता है सर 12 के जैसा हमारा यह है मैंने स्टार्टिंग में पढ़ा नहीं एक बार तो फिर फेल हो गए एक बार तो फिर लगा चलो कोई बात नहीं हमने 12 का रिवाइज नहीं किया होगा इसलिए साइध एक्जाम के टाइम पर खोल तो अब बोड़ रहें आप क्या करें आप समझ में नहीं आ रहा है दस दिन में कुछ ऐसा तरीका बताओ जिससे पास हो जाएं तो तरीका है मेहनत अगर वो आपको आता है तो आप पास हो सकते हैं चलिए सर Cash and cash equivalent ठीक है Cash and cash equivalent इसके बाद यह वाले assets ना नकली assets है यह वाले assets वो assets से जिसकी कोई value नहीं है तो इससे कहाँ transfer करोगे सीधा equity share capital में ठीक है ना तो preliminary expense discount आठ हजार और बारह हजार चलिए preliminary expense टू में और discount सर कितने का था सर यह था हमारा आठ और बारह आठ और बारह समझे बात कोई दिक्कत यहां था सारे assets हमने ले लिए सारे assets ले लिए patent तो मना किया उसने patent लेने से मना किया मैंने क्या समझाए सर पेटेंट मना किया उसने तो सारे assets लेंगे लेकिन बेचेंगे उसी assets को जिसने उसने take on over करने से मना कर दिया मैंने यह शब्द इस्तमाल किया ठीक है अब सर सारी liability भी ले लेते हैं पहले लेंगे तो सारा हम liability भी या liability में क्या equity share तुझे नहीं लेंगे reserve and surplus तुझे नहीं लेंगे तो ये सारे जो assets दीख रहे हैं इन assets को हम नहीं लेंगे अटाओ इसे तो सर ये कहा जाएगा ये equity share holder में जाएगा अब प्रेफरेंच येर को नहीं लेते हैं वहाँ पर मैं प्रेफरेंच येर पर इस्टार लगा देता हूँ बागी लाइबलिटी ले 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 लाइबलिटी ले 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 अभी तक तो मेरे हिसाब सब कोई मुस्किल नहीं है, कोई बच्चा बोलता है मुस्किल है, तो उसका पढ़ने का मन नहीं है, ठीक है न, अभी तक कुछ मुस्किल था, सारे हमने चलिए, अब हमें क्या करना था, इसके बाद format भी देख लू, मुझ मैं भी याद कर लो, थोड़ा सा format आप भी याद करिये, क्या था, कि format में बोला था, सारे assets रख दीजिए, सारे liability लिख दीजिए, इसके बाद यहां क्या लिख दीजिए, PC, उसके बाद जो company payment करेगा, या फिर जो asset taken over नहीं, उसकी payment की बात करी गई है, ठीक है सर, यानि अब सर, हम यहां पर buy side में रख सकते हैं, purchase consideration, जो कि कितना निकला है सर, हमारा purchase consideration, 12,50,000 रुपे, तो buy side में आ जाएगा, अब buyer काएगा, कौन सा था, strong limited, strong limited ने खरीद आए ना, कितने का 12,50,000, सवाल में कहता ह भया हमने patent तो नहीं लिया, लेकिन हम patent को market में बेच कहेंगे 10,000, मैंने कोई बात में बेच दो market में 10,000 नहीं लिया था, तो इसलिए market में बेच देंगे, तो buy side में लिख देंगे, sir, buy bank, buy bank, और patent को sale कर दिया, 10,000, कई वार examiner क्या करता है, देखो patent हमारा कितने का था, 15,50, यहां पेटिन लाग है, यहां एक तरीके से आपको इस assets पर नुकसान हो रहा है, और कितने का नुकसान हो रहा है, एक चालिस का नुकसान सीधा इधर दिखा सकती हो आप, मतलब दूसरा तरीका, कई वार book में करते हैं, कि आप यहां patent मत दिखाईए, क्योंकि buyer लेके नहीं गया, मैं दूसरा alternate बता रहा हूँ, पहले जो बता है बिल्कुल ठीक है, चल रहा है, बिल्कुल ठीक है, इसमें कुछ चेंज नहीं करना, दूसरा alternative, सर्फ जो assets नहीं लेक क्योंकि थोड़ा सा इसमें rhythm बिगड़ जाएगा, ठीक है, अब बात करते हैं सर, और कुछ भी लेना है, कि assets में liability में से देखते हैं, realization expense मैंने बोला था, कि हम मान लेंगे के payment करेंगे, सर, आप मान रहे हैं, seller company payment करेगा, तो bank में लिखिए, two bank, और bracket में realization expense, कितने रुपे का सर, दस अजार, दस अजार रुपे का realization expense, अब तो कुछ नहीं बचा, अब कुछ नहीं बचा, अब यहां से या तो निकलेगा profit, या तो निकलेगा loss, और कुछ liability transfer करना है, जो कि ये वाले है, equity share चला जाएगा, हमारा buy में कितना 15 लाग रु reference इसमें नहीं डालना भाई साब, इसमें reserve and surplus आ जाएगा, sir reserve and surplus में क्या है हमारा profit and loss था साइर, कितने का, 2,80,000 का नुकसान, 2,80,000 का नुकसान, तो नुकसान भाई साब किदर आएगा, profit था तो इधर आ रहा था, नुकसान दे रखा है, तो इधर लिखेंगे, to reserve and surplus, loss अब इधर आ जाएगा, ठीक है, कितने 2,80,000 का, समझे बात, यानि जो लाइवलिटी का positive balance है, वो तो इधर लिखे रहे थे, लेकिन अगर कोई negative loss आ गया, तो वो किदर आ जाएगा, इस साइडा, चलो sir, यहां तक किसी को दिक्कत बताओ, यहां से हटा दे, reserve and surplus, पहले यह वाला जो कि strong limited देने वाला है हमें, जो कि strong limited हमें देगा, purchase consideration है, बताइए यहां तक कोई doubt, चले आगे, चलिए sir, अब यहां से जो भी निकलेगा balance, loss निकले चाहिए profit निकले, इसका हगदार कोन है, equity share holder, इसका हगदार sir, equity share holder ही है, तो sir, यह sir, पहले इसको total करते हैं, तो sir, इधर भी देख लेते हैं, तो sir, इधर ही का total जादा कहां का लग रहा है, मिरे को यही जादा लग रहा है, तो बाइस लाख दस हजार, और buy side में जो भी आएगा, वो आएगा loss, और loss के जगह पे हम कहां लेके जाएंगे, equity share capital में, equity share capital account bracket में loss, ठीक है, आपको पूरे पूरे शब्द इस्तमाल करने, exam के अंदर, minus पाँचला, minus 12,50,000, minus 10,000, सहब 4,50,000 का नुकसान हो गया, यह किसको नुकसान हुआ, सर, seller company को नुकसान हुआ है, हमें क्या लेने देना, उसको क्या नुकसान हो रहा है, buyer company को को कोई मतलब नहीं है, seller company का नुकसान हो गया, company बेचने में, और यह फाइदा किसको मिल सर एकुटी शेयर होल्डर वाले को ही भुगतना पड़ेगा फायदा नहीं नुकसाने तो इसी को भुगतना पड़ेगा तो लॉस है तो टू आ जाएगा हमारा रिलाइजेशन और ब्रैकिट में क्या आएगा लॉस कितने का चार लाग जब हम ये लिख देंगे तो दोनों साइड अपने आप मिल जाएगा ये अगर दोनों साइड मैच हो रहा है तो समझे आपका काम ठीक ठाक चल रहा है अगर मैच नहीं हो रहा तो कहीं ने कहीं गर-ब उसको एकुटी शियर होलडर को क्या मिला उसके हक में सात लाग पचास हजार का एकुटी शियर कैपिटल मिल गया कितने का सात लाग 50,000,000 यानि PC के दो टुकडे हो गए preference वाले कि मैंने इसमें नहीं लिखा तो preference वाले को हम अलग लेके चलिए सर्फ equity वाले का यहां discharge की बात करेंगे तो sir 15,000,000 इसका total तो आसान है फटाफट हो गया यह भी 15,000,000 आएगा चेक कर लो 8,000, 12,000 280, 750 और चार पचास है ना चार पचास तो sir 12 नहीं आ रहा नहीं आ रहा 8,000, 12,000 280 और 4,50 और 7,50 यह तो 15 आ रहा है 15 तो आ रहा है 12 थोड़ी आएगा 15 आएगा 12 नहीं आएगा 15 आएगा मैंने मेरे मुझ से निकल गया बारा है यह 15 टोटल था 15 books of buyer seller का खतम इसके अंदर कुछ-कुछ points और करने जो कि हम देखेंगे एक preference share holder वाला देखेंगे ना है में कि क्या करेंगे हम खीक है ना चलिए preference share holder का समझेगा कहानी समझेगा preference share holder का जो भी preference share capital होगा इधर आ जाएगा बाई साइड में लिखोगे बाई preference share capital सर कितना है preference share capital पर preference share capital ये रहा पांच लाग तो लिखिए पांच लाग अब इसको मिला क्या preference share ही मिला तो two preference share capital अब आपको अजीव लगए है इधर भी preference भाई इधर भी देखो ने इधर भी equity और इधर भी equity आ रहा है ठीक है ना तो ये equity के आगे मैं लिख देता हूँ ये buyer के अंदर है और ये seller में है और ये कौन सा है seller में मिलेगा और ये buyer यहाँ पर difference निकल सकता है अपका तो sir preference share कितना मिला पांच ही मिला लो जी लो पांच का पांच मिल गया तो कोई दिक्कत वाली बात में ते जो भी अगर difference होता तो realization में जाता ध्यान रखना अभी मैंने वो question नहीं करा है अभी तो मैं basic पहले आपका concept तो develop हो जाए आपको पहले basic तो पता चल जाए ऐसे ऐसे कहानी घूमने वाली है फिर मैं इसके अंदर कुछ एक entry डालूँगा clear है एक और entry एक और books of account होता है वो देख लेंगा उसको छोड़ दो पहले यहां तक देख लो सब तो समझ में आ गया sir class over कर दो please यहां तक सभी बच्चों को clear है इसका मतलब आपको email submission आ रहा है जिस बच्चों को यहां तक समझ में आ रहा है तो आपने आपको समझाएं कि यह chapter हमें समझ में आ रहा है अपने आपको अगर बोलोगा sir यह chapter है नहीं आ रहा तो नहीं होगा अगर ये सारी चीज़े कर पा रहे है यही तो अमल्गमेशन है क्लियर सर चलिए क्लियर हो किया अब जनल एंट्री भी देख ले वो बहुत आसान लेजर से जनल एंट्री करना बहुत आसान होता है देखो कैसे करेंगे ये सारी एंट्री रिलाइजेशन टू सारी एंट्री इसके बाद रिलाइजेशन से ये एंट्री यानि जो इस अकाउंट के अंदर है सब को रिलाइजेशन से एंट्री कर दो ठीक है ना तो अगर मैं रिलाइजेशन से एंट्री करूँ मैं सारी जनरल एंट्री तो नहीं छोटे-छोटे एंट्री सिखाता हूँ अब फस्ट एंट्री पहली एंट्री है ओल एसेट्स जब ट्रांसफर होगा क्या करेंगे सर realization account debit two सारे assets सारे assets में क्या है plant and machinery अब देखो यहां से सारे assets ले लो plant and machinery furniture, goodwill, patent furniture goodwill patent patent inventory trade receivable bank inventory trade receivable two bank यह सारे entry कर दिया, bank amount मुझे याद है बस लिख देता हूँ बाकी बताते जाओ इसका क्या था plant machine रिकाओ साथ दो चार डेड़ साथ लाग दो लाग चार लाग डेड़ लाग दो असी दो असी था नहीं चार नब्वे और दो पच्पन चार पच्पन और चार नब्वे इन सभी को जोड के realization में लिख दो इन सभी को जोड के realization में लिख दो तो इन सभी को जोड आ रहा था मैंने यहां लिखा था अब देखो इसका फाइदा क्या मिलेगा जनल एंट्री में अपने टूटल किया और टूटल लिख देंगा बाइसला समझे बींग यह दो पर अच्छा चार पच्पन हो गया दो पच्पन बींग आल एसिट ट्रांसफर टू रिलाइजेशन अकाउंट इसका मतलब है भाई साब एसिट्स को रिलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया है और देखे सर कुछ टू में बनता है सर यह बैंक से पेमेंट किया है तो रिलाइजेशन टू बैंक, एक्सपेंस पेमेंट entry क्या करेंगे realization account नहीं पहले फिर ऐसे गड़बड हो जाएगी पहले ऐसे ट्रांसफर की आप liability किया था ना तो liability transfer कर देते हैं तो कैसे होगा हमारा debenture दो ही liability था एक creditor और two realization आप ऐसे भी समझ लो assets को जब balance sheet से निकालोगे तो credit करना होगा liability को balance sheet से निकालोगे तो debit करना होगा साब ये कितने कितने का था 3-2 3-2 trade payable है percentage percentage लगा ले ना भाईया being all liability transfer to realization account बताओ इसमें कोई मुश्किल अब हम क्या करेंगे PC जो है इदर इस साइड में जो PC आया है इसके entry कर देंगे realization इसको अब इदर वाले को debit करेंगे strong limited to realization क्या करेंगे सर strong limited to realization account क्यार ये जो PC होगा ना ये बारा पचास being PC transfer चलिए सर इसके बाद क्या करें PCB transfer अब bank से payment करा patent को बेचा है तो bank में पैसा आएगा two realization patent बेचा है लेकिन realization आएगा यहाँ पर being में लिखेंगे realization sold और सॉरी 10,000 ठीक है और क्या होगे बच गया इसमें सर ये ये loss बच गया loss कहां ले गए हम equity share holder में ले गए तो क्या होगा हमारा यहाँ से entry होगा realization yes sir equity share capital to realization equity share capital to realization चार पचास का चार लाख पचास अजार समझें यहाँ तक अब इसके बाद हम equity share की भी कर देते हैं entry यहाँ से entry क्या होगा equity share by में होगा debit equity share debit हो जाएगा two preliminary expense two discount two मतलब यह वाला debit कर देंगे और equity चलो मैं एक एक करके equity share debit to equity share capital ऐसे करते हैं equity share capital account debit to equity share holder 15 लाग रुपे और टू किस किस को देंगे यह बोल सकते हो amount इसका due करने जा रहे हैं अब क्या करेंगे हम equity share holder और टू किस किस को देंगे हम लेंगे preliminary expense सर हम लेंगे discount सर हम लेंगे loss जो था realization वाला भी था loss दो दो loss थे एक था loss हमारा कौन सा balance sheet वाला टू लेंगे realization वाला loss और टू लेंगे equity share capital कौन से बायर में यह 15,000,000 था यह 8,000 था यह 12,000 था यह 4,000,000 नहीं 280 था यह यह 280 था यह 4,000,000 था और यह 7,000,000 लो जी जहां तक हमने सीखा है मैं उतनी general entry करा मैंने कुछ advance ज्यादा कराया है नहीं अभी कल भी glass रहेगी 7 बज़े लेकिन कल 7 से नो नहीं 7 से आठ ताकि मैं इससे आगे धीरे धीरे regular class रहेगी शाम किया NEP वालों का सुबह कोई काम नहीं यहां तक एकदम साफ साफ clear है आपको clear है यहां तक तो आज की class में हमने क्या क्या सीखा यहीं से थी आज की class सर आज की class में हमने क्या देखा कि जब books of seller को prepare किया जाता है तो सारे के सारे assets हमें realization के अंदर transfer कर दिये जाते हैं जितने भी assets है सारे realization account के अंदर transfer कर दिया जाएका except कुछ values-less assets को transfer नहीं किया जाएगा अब cash की बात करें तो cash को transfer भी किया जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता है depends अगर cash taken over किया गया है तो transfer करेंगे Otherwise नहीं करेंगे सारी liability को यहाँ पर transfer कर दिया जाएगा equity share और reserve and surplus को यहाँ transfer किया नहीं जाता बाकी external liability को transfer कर दिया जाता है इसके बाद हमें यहाँ purchase consideration को entry कर देते हैं purchase consideration के बाद जिस assets को take on over नहीं किया गया था उसको बेच दिया जाएगा bank से और realization expense की मज़े की बात देखे तो realization expense कैसे treatment करेंगे realization expense में sir ऐसा हो सकता है कि may be possible है कि realization expense का payment seller करे और may be possible है realization expense का payment buyer करे अगर realization expense का payment seller करता है तो उसे realization account में transfer किया जाता है अगर buyer करता है तो दो cases हो सकता है या तो वो पूरा payment कर देगा या फिर वो partly payment करेगा अगर पूरा payment करता है तो seller कोई भी entry नहीं करेगा क्योंकि उसके जेब से कोई पैसा नहीं किया लेकिन अगर वो partly payment करता है तो ऐसे case में हो सकता है बतलब directly payment, indirectly partly payment में जितना part payment नहीं किया buyer ने उस part को हम realization के अंदर क्या करेंगे show कर देंगे sir reimbursement का भी एक case आता है reimbursement में कोई entry seller नहीं करेगा लेकिन buyer करेगा buyer की books के अंदर अभी हम देख लेंगे कैसे entry करेंगे तो ये था हमारा expense का सारा treatment